यहाद एक बहुत ही जादा confusing question यह है कि पहले मुर्गी आया या अंडा और इस question का answer ढूंडते ढूंडते तो scientist का भी सर एकदम चक्रा चुका था क्योंकि यह question खुद ही confusion है क्योंकि इस question से दो questions बन रहे है कि पहले मुर्गी आया या फिर उसका अंडा और दूसरा question यह बन रहे है कि पहले मुर्गी आया फिर अंडा वो अंडा किसी भी चीज का हो सकता है तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना ताकि आप लोगो को यह पता चल जाए कि पहले मुर्गी आया अंडा और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नहीं है तो उस लाल वाले subscribe बटन को अभी के अभी दबा दो और मेरे वीडियो को दे दो एक thumbs up चलिए शुरू करते यार मतलब अगर टेक्निकली देखा जाए तो फिर मुर्गी से पहले तो अंडा आई चुका था चाहे वो डाइनसौर का ही क्यों ना हो तो इस situation में तो अंडा जीत गया क्योंकि अंडा जो है वो मुर्गी से कम से कम 400 million years पहले आया था बट दूसरी confusing situation यह है कि अगर मुर्गी पहले आई मतलब एक मुर्गी पहले यंड़े से लेकिन अगर मुर्गी अंडे से आई तो फिर दूसरी मिला क्योंकि देखो ओवी 17 जो है वह कहीं से तो आया है लेकिन यह सब कुछ बस evolution की वजह है evolution जो है वो DNA में कुछ changes लाता है बहुत धीरे धीरे क्योंकि evolution एक बहुत ही जादा slow process है और इसको होने में बहुत time लगता है जैसे कि हम इंसान बंदर से बने वैसी ये जो मुर्गी है वो एक archotrex नाम के एक dinosaur species से evolve होके बनी है और ये जो species थी ये टीरेक्स की सबसे जादा closest related थी लेकिन अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि archotrex कहां से आया वो भी तो किसी अंडे से ही निकला होगा लेकिन इसका पूरा answer तो Charles Darwin ने अपनी theory of evolution में ही दे दिया था में उन्होंने ये बताया था कि कैसे हमारी life cycle स्टार्ट वी water से और इस water में रहते थे हम लोग microorganisms की तरह उसके बाद वो microorganisms पहले फिश बने उसके बाद फिश जो है वो धीरे-दीरे evolve करते करते लेंड पे आगी और उसके बाद लेंड पे बहुत सारे creatures ने जन लिया जब भी किसी organism का जन होता है तो फिर उसके जो genes होते हैं वो उसके parents से थोड़ा सा evolved रहते हैं मतलब उसमें थोड़ा सा difference होता ही है और ऐसा ही हुआ था हमारे हैं के साथ जिस समय बहुत सारे creatures ने जन लिया था उनी में से एक था Archaeopteryx ये जो Archaeopteryx है ये प्रोटो हैंस का ancestor है और ये जो प्रोटो हैंस है ये हैंस के ancestor है मतलब ये जो Archaeopteryx है ये evolve होते होते एक प्रोट सकती नहीं है तो फिर इसलिए उने पाल के रखा जाता है और ये जो महेंस को पालने वाली बात आई है ये करीब करीब 8000 साल पुरानी है और आज की मुर्गियों का जो DNA है वो Red Jungle Fall नाम की एक Bird की स्पीशी से 71 से 79% तक मैच करता है मतलब जो Red Jungle Fall है वो है उनका ancestor जिने हम क्योंकि वो जो मुर्गी निकलिए वो अंडे से ही निकलिए और अगर हम लोग OV17 की बात कर रहे थे तो वो OV17 उससे प्रोटो हैंस ने दे दिया था तो means confusion खतम अगर आपसे कोई भी पूछे भाई बता पहले मुर्गी आया या अंडा सीधा बोल देना अंडा अगर पूछे कैसे तो फिर मेरा वीडियो दिखा देना बस तो means जो हमारे पास दोनों सिच्वेशन है उन दोनों ही सिच्वेशन में अंडा जी दिया यानि मुर्गी अंडे का डाउट भी सॉल्व हो गया होगा तो इस वीडियो को दे दो एक थमस अप और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकिशन का घंटा भी दबा दो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए हैपी न्यू यू यर् और में उल्प सब्सक्राइब की दिएर्श में पुर्ण थवाँ कर दो वीडियो कर दो में त Saudi और में प्रुण खाईब को दो एक्क ताईब की के लिएकिर कर दो दो की वीडियो सब्सक्राइब कर दो बढ़ दादार हो अटोर्ण चैनल कर दो और दो झाल झाल